हे गाइस दिन की शुरुआत हो गई। कैसे हैं आप? I hope सब बढ़िया होंगे। तो आज शुरुआत वहीं से शुरू करते हैं। पर पहले थोड़े बाल समेट लेते हैं क्योंकि रात के जो मैंने धो रखे हैं ना, वो अभी भी थोड़े से गीले गीले हैं। तो आप आइडिया लगा सकते हो कि हमारे घर का जो माहौल है ना, वो थोड़ा सा ठंडा रहता है। बाहर बहुत ज़्यादा गर्म ही है, बहुत ही ज़्यादा, बट फ्लैट है ना, इसीलिए पैंतीस फ्लोर है हमारे यहाँ, तो इसलिए ना हमारे जो कमरे हैं वो थोड़े थोड़े ठंडे रहते हैं, तो इतनी ज़्यादा गर्मी लगती नहीं है। मुझे यही टेंशन है कि घर जा अगर गए हम तो पता नहीं क्या हाल होगा, क्योंकि छुट्टियाँ आ रही हैं, बच्चों के स्कूल बंद हो रहे हैं नेक्स्ट मंथ से, तो अगर अगर हमारे घर वाले नहीं आए तो हमें जाना पड़ेगा। तो हम गए तो गर्मी कैसे मैनेज होगी? हम तो कर लेंगे, हम तो वहीं के पले बड़े हैं, हमें तो आदत है, बट बेटे को आदत नहीं है, क्योंकि मैं जब भी मैं जाती थी घर तो मैं हमेशा विंटर में जाती थी। अब इस बार से गर्मियों की छुट्टियाँ आ रही हैं तो गर्मियों में जाना पड़ेगा, बट अभी कोई टिकट नहीं हुई है, कुछ नहीं हुआ, कुछ कोई कंफर्म नहीं है। तो जिम जा आते हैं, बेटे को छोड़ दिया था स्कूल। जिम से हालत ख़राब है, पसीने पसीने हुए हुए हैं। कुछ मुझे मैसेज कर रहे थे कि मैम आप सूट पहना करो। आ, ये भी मैंने एक पता नहीं पचास दिरहम का शायद सिर्फ कुर्ता ही कुर्ता मुझे मिला था, वो भी नेस्टो में आ, सेल लगी हुई थी। पचास का नहीं था मेरे ख्याल, पैंतीस दिरहम का था, पचास दिरहम का था तो सेल पे पैंतीस का मिल रहा था सिर्फ कुर्ता। तो आप मुझे बोलते हो कि मैम आप इंडियन सूट वगैरह क्यों नहीं पहनते हो, पहना करो। तो देखिए पहली बात, मैं ये सब बहुत कम पहनती थी शादी से पहले, बट शादी के बाद मैं पहनती हूँ। बट ऐसा है कि यहाँ पे मैं सच में बताऊँगी, मैं आ, दिखाऊँगी भी आपको थोड़े दिन बाद जब मेरा स्टिच होके आ जाएगा सूट। तो यहाँ पे ना मुझे पाकिस्तानी सूट मिला हंड्रेड दिरहम का, हंड्रेड दिरहम का सूट है, वो नेट वाला है। मुझे लगता है कि मुझे उसमें लाइनिंग लगानी पड़ेगी, तो उसके लिए कपड़ा ख़रीदना पड़ेगा। तो लाइनिंग वाला सूट है जो वो थोड़ा सा महंगा बनता है। तो अगर नॉर्म नहीं लाइनिंग लगी तो वो पचास से साठ दिरहम लेगा स्टिचिंग करने के। तो मुझे वो सूट पड़ा एक सौ साठ दिरहम का। तो अगर उसमें लाइनिंग लगेगी तो वो दो सौ दिरहम तक चला जाएगा। तो मतलब आप लगाओ पैंतालीस सौ का एक सूट, और वो सूट कोई इतना ज़्यादा वो वाओ नहीं है, अच्छा है, ठीक है, नॉर्मल सा है। तो देखो मैं पैंतालीस पैंतालीस सौ के सूट तो इतना तो मैं अफोर्ड नहीं कर सकती, इतना मेरे हस्बैंड भी नहीं कर सकते हैं। हार्डली क्या करेंगे, दो महीने बाद, महीने में एक ले दिया या दो ले, दो नहीं एक ले दिया तो दूसरे महीने चलो एक ले दिया, ऐसे कर सकते हैं। अगर आप मैं सोचो कि मैं महीने में तीन तीन चार चार सूट लूँ तो वो तो मैं नहीं भाई, नहीं बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकती। दूसरा है कि अगर सपोज़ करो कि मैं एक ही सूट को बार बार रिपीट करके पाऊँगी तो आप भी बोलोगे कि भाई एक ही सूट है क्या, तुम्हारे पास कपड़े नहीं हैं। इसलिए मुझे वो लगता है कि इंडिया जाके मैं ससुराल में सिर्फ़ ही सिर्फ सूट पहनती हूँ, बिल्कुल इसके अलावा कुछ नहीं। मतलब कोई भी ड्रेस वगैरह भी जो भी हो तो सर ढका होता है उसमें, मतलब गाउन अगर वगैरह पहनती हूँ तो उसमें भी सर ढका होता है। तो इसलिए मेरे घर ससुराल में सिर्फ मैं सूट ही पहनती हूँ। तो घर जाके मैं अच्छे से सूट pehnugi, आप देखना। <laughs> यहाँ ये सब नहीं, मैं मतलब नहीं अफोर्ड कर सकते भाई, सीधी बात है।
पर
उससे भी ज़्यादा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि अगर आप फोर्टी फाइव हंड्रेड किसी सूट पे ख़रीद सक रहे हो, किसी सूट को ख़रीद रहे हो, उस पर इन्वेस्ट कर रहे हो, तो आपको एक्सपेक्टेशन भी होती है ना कि सूट उस अकॉर्डिंग भी होना चाहिए। आपका सूट नॉर्मल सा लग रहा है और आप उसको इतना पे कर रहे हो तो वो तो मुझे लगता है वर्थ इट ही नहीं है किसी भी हिसाब से, क्योंकि फिर मन मार के कपड़े पहनने वाली बात होती है और ऊपर से भी उस पर एक्स्ट्रा पैसे वेस्ट करना है, वो मैं ये सब नहीं करना चाहती। मेरे को लगता है कोई भी नहीं करना चाहता, कोई भी पैंतालीस सौ दे के नॉर्मल सा सूट तो नहीं खरीदेगा, है ना। सो इसीलिए मैं नहीं पहनती हूँ। बाकी इंडिया जाऊँगी pehnugi जैसे मर्जी है। बाकी मैं बिल्कुल भी शॉर्ट्स कपड़े नहीं पहनती हूँ क्योंकि वो मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं है। मुझे बहुत पसंद है पर मेरे हस्बैंड को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ऐसा नहीं है कि मैं पहनती नहीं हूँ, मैं पहनती हूँ क्योंकि माहौल के हिसाब से आप कपड़े पहनो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। बिन माहौल के आप कपड़े पहनते हो तो फिर वो फ़र्क पड़ता है। तो जहाँ पे माहौल होता है, लाइक मैं आपको भी पता है मैं बहुत सारी कंट्रीज़ घूम चुकी हूँ, तो वहाँ हिसाब से उस हिसाब से आप पहन लेते हैं। बट बिल्कुल शॉर्ट्स मैंने नहीं पहने आज तक, मेरे हस्बैंड को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। देन उसके बाद आपने देख तो लिया होगा क्या क्या बना है। बाकी मैंने ना एक्चुअली आज ना बिल्कुल सिंपल खाना बनाया, दाल, उसको घी का जीरे का तड़का लगाया है और इसके अलावा कोई लहसुन प्याज का कोई तड़का नहीं है। साथ में बनाई थी मैंने इमली की चटनी और साथ में चावल। बट इसलिए थोड़े से बर्तन रगड़ लेते हैं तो उसमें भी कुछ लोगों का था कि आप सिर्फ किचन ही डीप क्लीन करोगे या स्टोव ही डीप क्लीन करोगे। किचन डीप क्लीन डेली करती हूँ भाई मैं, इतनी मेरे में कैपेसिटी नहीं है कि मैं डेली अपने घर की डीप क्लीनिंग करूँ। झाड़ू पोछा लगता है, सिर्फ मंगलवार और वीरवार नहीं लगता है। मेरे ससुराल में तो बिल्कुल नहीं लगता है। यहाँ पे जब घर बड़ा ही गंदा लगे तो हम लगा लेते कभी कभार। नॉर्मली ट्यूसडे और थर्सडे हमारे घर में पोछा नहीं लगता है, झाड़ू लगता है। तो अब भाई वो लगता है, अगर आप एक्सपेक्ट करो कि हाँ रगड़ रगड़ के वो साबुन से ब्रश से ये सब ये सब डेली नहीं मेरे बस का रोग है। मैं सिर्फ एक चीज़ कर सकती हूँ, किचन अपना अच्छे से रगड़ के डेली साफ़ करती हूँ। मैक्सिमम ऐसा होता है, कभी कभार ऐसा हो गया कि नहीं हो पाया, नहीं तो नॉर्मली मैक्सिमम होता है। भाई आप लोग हो सकते हो मल्टी टैलेंटेड, मैं इतनी नहीं हूँ। <laughs> मैंने घर पहले शादी से पहले तो एक कहते हैं ना कि तिल्ला भन के भी दोहरा नहीं किया होया सीगा, क्योंकि ऐसा नहीं था मैं काम नहीं करना चाहती थी, ऐसा था कि मैं जॉब भी करती थी और साथ में मैं ट्यूशन्स देती थी। मैं मेरा कॉमर्स बैकग्राउंड से हूँ मैं, तो मैं अकाउंट्स की ट्यूशन्स देती थी, तो इसलिए मेरा सारा दिन बिजी निकलता था। मैं सिर्फ संडे के संडे काम करती थी, वो भी मम्मा की हेल्प करती थी। इसके अलावा मैंने कभी कोई काम नहीं किया है। बट शादी के बाद ए से लेके जेड तक मैं सारे मैं ही काम करती हूँ। सो बट आप एक्सपेक्ट करो कि मैं डीप क्लीनिंग डेली करूँ पूरे घर की, सो भाई मैं इतनी मेरे पे कैपेसिटी नहीं है, सॉरी फॉर दैट. बाकी तड़का लगा लेते, मैंने बिल्कुल सिंपल सा तड़का लगाया है घी का, इसके अलावा नहीं, वो बेचारा जल गया बहुत ज़्यादा, मेरा ध्यान कहीं और था तो निकल गया। बाकी खा लीजिए खाना, ये मेरा है लास्ट मील, दिन का लास्ट मील है। हस्बैंड ना मेरे जल्दी घर आ जाते हैं, नाइट शिफ्ट पे है ना, तो हम क्या करते हैं कि थोड़ा ना जल्दी खाना खा लेते हैं। तो मेरा होता है कि मैं इनके साथ ही खाऊं, तो मेरा जो खाने का टाइम है ना वो छः सात छः बजे से बढ़ के सात बजे का हो गया लास्ट मील का। तो यही मेरा लास्ट मील था, वो भी साथ में आके बैठ के खा लेते हैं। मेरे को लगता अच्छा लगता है कि जब आप इकट्ठे बैठ के खाना खाओ, नहीं तो जनरली उनका यही डायलॉग होता है, यार तू कब खाना खा लेती, मुझे दिखाई भी नहीं देती है, खाना खाती भी है या सूंघती है। मैं कहनी मैं खाती हूँ बट मेरा टाइम थोड़ा चेंज है, आपका टाइम थोड़ा अलग है।
बाकी इसको इतनी मिन्नतें करनी पड़ती है। हम इसको बोलते हैं कि तुम्हारे डोले बन जाएंगे, तुम स्ट्रॉन्ग हो जाओगे तो तुम चावल खाया करो, क्योंकि चावल बनाने थोड़ा ईजी है, चपाती बनाना थोड़ा बड़ा मुश्किल लगता है। बट यह है कि मैं भी चपाती लवर हूँ, इस वजह से वो भी चपाती लवर ही है। तो उसके बाद हम थोड़ा बाहर घूमने के लिए गए थे। बाकी इतनी जल्दी किसी को जज मत किया करो यार, थोड़ा सा टाइम दिया करो, मौका दिया करो, क्वेश्चन पूछो बट जज मत करो।